हेलो फ्रेंड्स, मैं anil raj आपके अपने YouTube channel creative learning R पे। तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे आप, और आप लोग अपनी अपनी पढ़ाई अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, हम लोगों इस समय एल्गी जो है अपना एल्गी कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे पहले दो लेक्चर हो चुके हैं। एल्गी एक बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है। तो इस वजह से दो लेक्चर हो गए, आज ये तीसरा लेक्चर है। इसके बाद में एक और छोटा सा लेक्चर होगा, तो फिर आपके चार लेक्चर हो जाएँगे, मतलब एक एक घंटे के समथिंग चार लेक्चर हो जाएँगे, ठीक है। तो टोटली तीन ही लेक्चर, तीन घंटे में चार लेक्चर हो जाएँगे, तो इतने में आपका कंप्लीट हो जाएगा पूरा एल्गी। तो कल हम लोग जो थे वो तो दो क्लास कंप्लीट किए थे, उसके बाद से आज हम लोग हैं जो है क्लासें वो कंप्लीट कर लेंगे पूरी, ठीक है। और फिर उसके बाद देखते हैं कि आ, इसको जितना मतलब रह जो भी आगे क्लासें हैं, दो एक दो क्लासें और हैं, तो उनको हम लोग कल कंप्लीट कर लेंगे पूरी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों को जो क्लास पढ़नी है एल्गी की, वो आपकी है फियोफाइसी। ये क्लास है फियोफाइसी। फियोफाइसी में आपके जो है ब्राउन एल्गी, जो आपके भूरे शैवाल आते हैं, ठीक है। जो फियोफाइसी आपकी क्लास है, इसमें अगर दे देता है कि ब्राउन एल्गी किस क्लास में आते हैं, ठीक है, तो आपके फियोफाइसी क्लास में आएँगे। कौन से ब्राउन एल्गी फियोफाइसी क्लास में आएँगे, ठीक है। आ, ये क्या होते हैं मोस्टली, ये क्या होते हैं मोस्टली, मोस्टली ये मैराइन होते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ फ्रेश, वैसे अगर देखा जाए तो जो है आपके एल्गी हैं वो फ्रेश वाटर में पाए जाते ज़्यादातर हैं, लेकिन ये कौन से हैं, ये मैराइन में हैं। और इसके जो हैं कुछ हैं आपके कुछ एल्गी जो हैं वो फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है, जो कि मीठे जल में पाए जाते हैं। तो फियोफाइसिन ब्राउन एल्गी और इसमें जो है मोस्टली मैराइन और कुछ आपके जो एल्गी हैं वो फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, वो भी आपको आगे बताएँगे, ठीक है। तो इनकी जो है बॉडी थ्री पार्ट में डिवाइड होती है। जैसे ये आपका एल्गी हो गया, ठीक है, ये सब स्टेशन या फिर कोई किसी जो भी आप जैसे लगे हैं, तो सबसे पहले जो ये लगा होता है यहाँ पे होल्ड फास्ट हो गया, ठीक है, स्टिपा और लेमिना, स्टिपा और लेमिना, इसके तीन भागों जिससे लगा होता है। अगर आपको पूछ लिया जाए कि जो है एल्गी है वो किसी सबस्टेशन, सबस्टेशन से कैसे अटैच रहता है, या फिर किसी भी जो है वस्तु या फिर एनिमल उससे कैसे लगा रहता है, तो होल्ड फास्ट के जो आपका होल्ड फास्ट है वो एक ऐसी संरचना है जो कि चिप उस पर चिपकने का काम करती है, ठीक है, या फिर किसी वस्तु पे अटैच होने का काम जो है होल्ड फास्ट करता है। स्टिपा और लेमिना ये तीन मतलब इसका जो थैलस है तीन उसमें थ्री पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक है।
Attachment to hold फा-, होल्ड फास्ट, ठीक। बट सारगासम है और ये फ्यूकस, और आपका ये कौन सा है, लेमिनेरिया, ठीक है, लेमिनेरिया, लेमिनेरिया। ये कौन से हैं, ये आपके इसमें, अ, पार्ट, तीन पार्ट में तो डिवाइड होता है, लेकिन ये क्या होते हैं, फ्री मतलब स्विमिंग, फ्री स्विमिंग करते हैं या फिर तैरते रहते हैं, स्वतंत्र रूप से, अ, तैरते रहते हैं, ठीक है। ये फ्री फ्लोटिंग, फ्री मतलब फ्लो ऐसे तैरते रहते हैं, ठीक है। कौन कौन से मेनली क्या आप जितने भी आपके एल्गी हैं इसके, अ, फियोफाइसी के, तो वो सबस्टेशन से जो है होल्ड फास्ट के द्वारा चिपके रहते हैं। लेकिन कुछ हैं जैसे सारगासम, फाइकस और ये सा-, ये क्या है, फ्री फ्लोटिंग रहते हैं, ये किसी से चिपकते नहीं है, आराम से मस्ती में मतलब जल की सतह पर ये फ्लोटिंग किए मतलब फ्लोटिंग किया करते हैं, ठीक है। सम एल्गी जो कि, ए, कुछ एल्गी हैं जो कि ला बहुत ला मतलब बड़े हैं, ठीक है, जो बड़े लार्ज होते हैं तो उनको हम लोग क्या कहते हैं, tree of sea, tree of sea, समुद्र का पेड़ क्या बोलते हैं। जैसे कुछ एल्गी समुद्र में हम देखें तो बहुत बड़े बड़े एल्गी होते हैं, ठीक है, उनको समुद्र का पेड़ या फिर, आ, केल, केल्स, केल्स बोलते हैं उनको हैं, ठीक है, समुद्र पेड़ या फिर केल्स बोलते हैं। जैसे या फिर एग्जाम्पल है जेंट केल्प, ठीक है, जेंट केल्प या ये क्या होता है, अ, समुद्र में पेड़ की तरह, मतलब हम अगर बाहर से देखेंगे तो ये एल्गी इतने बड़े-बड़े होते हैं, पेड़ की तरह दिखाई देते हैं, ठीक है। वैसे अगर देखा जाए एल्गी कितने, एल्गी मतलब छोटे-छोटे होते जो आपके हैं कीचड़ वगैरह जहाँ पे फिसलन होती है तो वहाँ पे एल्गी उगाते हैं जिन पे फिसल के हम लोग, अ, गिर जाते हैं, ठीक है, तो वो एल-, एल्गी होते हैं। तो ये एल्गी इतने बड़े हो जाते हैं, इतना ज़्यादा ग्रो कर जाते हैं, अ, सी में, तो ये क्या मतलब समुद्र में पेड़ की तरह दिखाई देते हैं, इनको केल्प कहते हैं या फिर जेंट केल्प बोलते हैं, ठीक है। ये एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल है। या फिर जैसे दूसरा है माइक्रोसिस्टिस, ये 40 से 60 मीटर लंबा हो, मतलब इसकी जो है लंबाई होती है 40 से 60 मीटर, आप समझ सकते हो 40 से 60 मीटर कितना बड़ा हुआ जाके, ठीक। तो ये पेड़ ही की तरह मतलब दिखाई देगा आपको। और आपका ठीक है नेक्रोसिस्टिस, माइक्रोसिस्टिस, नेक्रोसिस्टिस ये 20 से 30 मीटर होता है, ठीक है। तो माइक्रोसिस्टिस आपके काफ़ी बड़ा होता है, 40 से 60 मीटर तक होता है। और ये नेक्रोसिस्टिस 20 से 30 मीटर तक होता है। ये जब समुद्र में देखोगे तो ऐसा लगेगा कि ये पेड़ है। तो, अ, फियोफाइसी में जो है जो पेड़ लाइक दिखाई देते हैं तो आपके केल्प या फिर जॉइंट, अ, केल्प बोले जाते हैं, ठीक है। तो ये इनकी जो सेल वॉल देख लेते हैं, फियोफाइसी जो है मैम इसके क्लास की सेल वॉल क्या होती है, इनमें सेलुलोज पाया जाता है और फाइको, अ, ये है फाइको फाइको या फिर एल्जिनिक एसिड, ठीक है। तो इसमें सेलुलोज पाया जाता है और इसके जो सेल वॉल उसमें एल्जिनिक एसिड पाया जाता है, इसको फाइकोली फाइकोलीडस बोलते हैं, ठीक है। उसमें क्या पाया जाता है, एल्जिनिक एसिड पाया जाता है। अगर आपको पूछ लिया जाए कि मतलब किस क्लास के मेंबर में एल्जिनिक एसिड पाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट भी आपका है, एल्जिनिक एसिड फियोफाइसी के मेंबर में पाया जाता है, ठीक है। और इसमें जो है अब आगे क्या हम लोग देखते हैं, देखो क्लास में दो चार मेनली जो है दो चार चीज़ें पढ़नी होती है हमको है, जो है इसके जो है बॉडी मतलब स्ट्रक्चर इसका पढ़ लेते हैं, और उसके बाद में ये अकरेंस वगैरह की कहाँ पाए जाते हैं, और मेन इसमें सबसे मेन जो है पिगमेंट होता है सेलुलोज में, मतलब या फिर कौन कौन से पिगमेंट हैं जो कि फोटोसन मतलब फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जैसे क्लोरोफिल ए, बी, अल्फा और बीटा कैरोटीन, ठीक है। तो ये सब हम लोग पढ़ते हैं क्लास में। तो इसमें देख जैसे सेलुलोज किसकी है, सेलुलोज, और फिर यहाँ में जो है एल्जिनिक एसिड पाया जाता है ऐसे। और इसमें फिर हम लोग जैसे सेक्सुअल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम लोग पढ़ लेते हैं। रिजर्व फूड क्या है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट पूछा ही जाता है, रिजर्व यही पढ़ लेते हैं। मेल गैमीट वगैरह इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन हाँ हम लोग देख लेते हैं इसको भी। और इस लाइफ साइकिल कैसी होती है, डिप्लो डिप्लॉन्टिक या हैप्लॉन्टिक, डिप्लो हैप्लॉन्टिक, ये तीन तरीके की होती है, वो हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। तो ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, फ्रेगमेंटेशन और स्पोर, ठीक है। फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, जैसे कोई फिलामेंट से टूट जाए ये, ठीक है, ऐसे ऐसे, तो यहाँ से टूट जाए, ये तक टूट जाए और अलग हो जाए, ठीक है, अलग होके नया एल्गी बना ले, तो ठीक है, ये आपका फ्रेगमेंटेशन हो गया। और स्पोर के द्वारा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें एल्गी में कैसा होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें आइसोगैमी, एनाइसोगैमी या फिर ओगैमी। आइसोगैमी आइसोगैमी कैसे है, इसमें जो है गैमीट कैसे थे, मार्फोलॉजिकली सिमिलर थे और फिजियोलॉजिकली डिसिमिलर थे। उसमें कैसे थे एनाइसोगैमी में, इसमें लार्ज वो आप मार्फोलॉजिकली और फिर भी मतलब डिसिमिलर थे और फिजियोलॉजिकली भी डिसिमिलर थे। आप लोग बाहर से देख के बता देते। ओगैमी ये मतलब एडवांस टाइप का है, इसमें जैसे मोटाइल होता था और मेल मोटाइल और नॉन फीमेल नॉन मोटाइल, इस तरीके से हैं, ठीक है, जो इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। चीफ पिगमेंट कौन कौन से होते हैं, ये क्लोरोफिल वगैरह में कौन से पिगमेंट पाए जाते हैं, तो क्लोरोफिल ए बी कौन कौन से आप याद रखिए, ए बी बीटा कैरोटीन और फ्यूकोजेंथिन। ये आपके मतलब इसमें जो है पिगमेंट क्लोरोफिल में जो क्लोरोफिलस पिगमेंट आपके कौन कौन से हैं, ए बी और बीटा कैरोटीन और फिर आपका फ्यूकोजेंथिन, ठीक है, ये आपके पिगमेंट हो गए, ठीक है। ये आपके जो ब्राउन एल्गी है आपका फियोफाइसी इसमें पाए जाते हैं। डाइटोक्स डाइटेक्सो एंथिन, ठीक है, डाइटेक्सो एंथिन, ये भी अगर ये पूछा नहीं वैसे जाता है, डाइटेक्सोजेंथिन ये भी आपका पिगमेंट ही एक है।
वैसे आप याद रखिए जेंथिन आ गया, जेंथिन आ गया, यहाँ पे फ्यूकोजेंथिन है, ठीक है, ब्राउन एल्गी है, चीफ पिगमेंट कौन, क्लोरोफिल है, सी और beta carotene, fucoxanthin, brown algae, मतलब ये सब पाए जाते हैं। या डाइटो, डाइटे, डाइटोजेंथिन हो गया, ठीक है, तो ये आपके हो गए। इसमें रिजर्व फूड कौन कौन से पाए जाते हैं, जो आपका एल्गी है शैवाल, उसमें रिजर्व फूड फियोफाइसी में कौन कौन से पाए जाते हैं, तो लैमिनेरियन, मैनिटॉल और फैट, एफेट, हाँ फैट, ये नहीं एफ पे होगा, फैट और ऑयल, ये आपके रिजर्व फूड पाए जाते हैं। फियोफाइसी जो आपका एल्गी क्लास है उसमें ये आपके लैमिने, लैमिनार और मैनिटॉल और फैट और इसमें या फिर ऑयल, ये आपके हैं रिजर्व फूड इसके हैं। फियोफाइसी जो क्लास है इसके जो हैं रिजर्व फूड ये हैं, ठीक है। मेल गैमीट, इसका जो है मेल गैमीट कैसा होता है, जो आपका फियोफाइसी क्लास है इसमें जब गैमीट बनेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है इसमें। आ, अच्छा, ऐसा कौन सा क्लास है जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, वो भी आपको आगे मतलब पढ़ाएंगे किसमें नहीं होता, तो उसमें मेल गैमीट वगैरह नहीं बने तो इसमें मेल गैमीट बनते हैं, ठीक है। जैसे इसमें कैसे होते हैं, फ्लेजिलेटेड होते हैं, ठीक है, फ्लेजिला अनइक्वल होता है, जैसे ये फ्लेज एक ये होगा, एक ये होगा, ये ये अनइक्वल फ्लेजिला होता है इसमें, ठीक है। मेल गैमीट फ्लेजिलेटेड हो लेकिन इसमें अनइक्वल फ्लेजिला पाया जाता है, ठीक है, लेटरल जो भी उसके होते हैं लेटरल, ठीक है। लाइफ साइकिल इनकी जो है कैसी होती है, जो फियोफाइसी के मेंबर हैं इनकी जो लाइफ साइकिल होती है वो डिप्लो हैप्लॉन्टिक या फिर डिप्लॉन्टिक होती है, ठीक है। अब अच्छा, हम सबसे पहले चलो इसको हम बता देते भी आपको बताएंगे होता क्या है। तो इसकी लाइफ साइकिल डिप्लो हैप्लॉन्टिक या फिर डिप्लॉन्टिक होती है, ठीक है। जैसे कि डिक्टाइलेला मतलब डिक्टा डिक्टाइटेटा, ठीक है, ये इसका एग्जाम एग्जाम्पल है, या फिर डिप्लॉन्टिक होती है। एग्जाम्पल इसके जैसे कौन कौन से इसमें मेंबर आते हैं, फाइकस हो गया, सरगासम हो गया, लेमिनेरिया, फियोफाइसी के मेंबर हैं। क्वेश्चन वैसे इसे पूछ लेता नॉर्मली है कि इसके मेंबर कौन से, फाइकस, सरगासम और आपका लेमिनेरिया, ये फियोफाइसी के मेंबर हैं। और आपका रेड रोडोफाइसी या फिर red algae, rhodo R R red, ठीक है। और इसके बाद में आर इरोथिन पाया जाएगा, आर एरिथोसाइनिन पाया जाएगा। तो इरो मतलब ये सब इसके पिगमेंट हैं। तो हम लोग देख लेते हैं जो है रोडोफाइसी में सबसे पहले क्या देखेंगे, रोडोफाइसी को हम लोग रेड एल्गी बोलते हैं, लाल शैवाल इनको बोलते हैं, ठीक है। ये मोस्ट मैराइन होते हैं। कैसे होते हैं, मैराइन मतलब सम मैराइन वाटर में पाए जाते हैं, सिंपल फिलामेंटस होते हैं, ठीक है।
कैसे होते हैं? सिंपल फिलामेंटस, मतलब फिलामेंट के रूप में सिंपल फिलामेंटस होते हैं। उसके बाद में चीफ पिगमेंट, मतलब इसमें जो है, अब इसमें बहुत ज़्यादा क्लास में हमको बहुत कुछ नहीं पढ़ना ज़्यादा, मतलब अगर जैसे आपको अगर और भी डिटेल में तो एक चार्ट बना है सबसे फर्स्ट वाली क्लास में, तो अब उससे आप पढ़ लेंगे तो उससे भी मतलब काफ़ी ज़्यादा उसमें क्वेश्चन लग जाते हैं वहाँ से, ठीक है। तो ये आपका मैराइन सिंपल फिलामेंटस होता है। चीफ पिगमेंट कौन कौन से? क्लोरोफिल सेकेंड, नहीं नहीं, क्लोरोफिल सेकेंड भी होगा इसमें, क्लोरोफिल सेकेंड भी होता शायद, ठीक है। तो chief pigment A D alpha beta carotene lutein, इसमें मतलब काफ़ी जो है आपके रेड एल्गी में जो बहुत सारे पिगमेंट पाए जाते हैं। अब देखिए कौन कौन से हैं, chlorophyll A D alpha beta carotene lutein volvoxanthin fucoxanthin myxoxanthin और आर फाइको इरिथिन और आर फाइकोसाइनिन, ठीक है। और फिर एलो एलोफाइोसाइनिन और रेड कलर के लिए जो होता है फाइको इरिथ्रिन, यहाँ से ये बहुत ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आर कलर के लिए कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है? तो फाइको एरिथ्रिन होता है। तो ये यहाँ से अगर आप देखेंगे तो इतना है। तो कौन कौन से एक बार हम लोग फिर से दोबारा पढ़ लेते हैं। Chlorophyll A D alpha beta, A D alpha beta carotene, मतलब बीटा कैरोटीन होता है, ठीक है, beta carotene, lutein, volvoxanthin, fucoxanthin, myxoxanthin, R phycoerythrin, R phycocyanin, ठीक है। एलोफाई, एलोफायोसाइनिन जो रेड कलर जो होता है इसके फाइको एरिथ्रिन के लिए, मतलब फाइको एरिथ्रिन जो है रेड कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब इसमें हम लोग क्या देखेंगे आगे कि रिजर्व फूड कौन सा होता है। रिजर्व फूड आपका जो है फ्लोरो, फ्लोरोइडिनियन, फ्लोरिडिनी, फ्लोरिडियन, ठीक है, कौन सा रिजर्व फूड? फ्लोरिडियन, स्टार्च है, गैलेक्टेन है, और फिर सम ये जो है मतलब एस ओ फोर का पॉलीमर है। कौन सा? गैलेक्टॉन, ये एस ओ फोर का पॉलीमर है, ठीक है। वैसे पूछा नहीं जाएगा, यही आपका फ्लोरिडीन और फ्लोरिडीन स्टार्च और गैलेक्टिन, ये आपके इसके रिजर्व फूड हैं, ठीक है। ये जो कि एस ओ मतलब एस ओ फोर के पॉलीमर्स हैं। और होता इसमें क्या है, अब जो स्पोर इसमें अब्सेंट होते हैं, ठीक है, जो जो स्पोर इसमें नहीं बनते हैं। कौन सी आपकी जो रेड एल्गी वाली क्लास है रोडोफाइसी, उसमें से जो स्पोर नहीं बनते हैं। मेल गैमीट नॉन मोटाइल होता है, नॉन फ्लेजिलेटेड होगा तो फिर नॉन मोटाइल होगा। जैसे मेल गैमीट, मेल गैमीट इसका नॉन फ्लेजिलेटेड है, जब उसमें फ्लेजिला नहीं होंगे भाई, टांगे ना रहे तो कैसे चलेंगे, तो नॉन फ्लेजिलेटेड है तो फिर नॉन मोटाइल होते हैं, ठीक। सेक्सुअल इसमें जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ओगैमी और लाइफ साइकिल सेक्सुअल जो है ओगैमी लाइफ साइकिल इनकी हैप्लो हैप्लोबायोटिक और डिप्लोबायोटिक, इनकी दो मतलब दो तरीके से होती है। कौन कौन से? हैप्लोबायोटिक और डिप्लोबायोटिक, इनकी जो लाइफ साइकिल दो तरीके से कंप्लीट होती है।
ठीक है। उसके बाद में इसके एग्जाम्पल कौन से हैं, बैट्राकोस्पर्मम और जिलेडेन, जिलेडेनियम, ठीक है। तो आप लोग इसमें से कितना पढ़ेंगे कि मतलब क्या-क्या याद रहेगा आपको। जो रेड एल्गी आपके हैं तो रेड एल्गी में क्या-क्या होता है, रेड एल्गी में फाइकोएरिथ्रिन जो कि रेड कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और ये मोस्टली क्या है, मैराइन होते हैं, सिंपल फिलामेंटस होते हैं, चीफ पिगमेंट कौन कौन से होते हैं, A D alpha beta carotene lutein, ठीक है। और आपके वोल्वोजेंथिन, फ्यूकोजेंथिन, मिक्सोजेंथिन, रा आर फाइकोसाइनिन, आर फाइकोइरिथ्रिन, और इसमें रिजर्व फूड फ्लोरिडियन स्टार्च, गैलेक्टोन, या फिर ये जो है गैलेक्टोन किसका, एसओ फोर का पॉलीमर है, और इसमें जो है एब्सेंट होते हैं, जो इस पर एब्सेंट होते हैं। और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ओगैमी टाइप का होता है, लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक या डिप्लॉन्टिक होती है, ठीक है। जो एक वो एग्जाम्पल है बैट्राकोस्पर्मम और जिलेडीनियम। ये इतना आपका रोडोफाइसी है। तो इसमें दो चार बातें आप मतलब जैसे फ्लोरिडियन स्टार्च हो गया, इसका रिजर्व फूड हो गया, गैलेक्टोन वगैरह, और इसका जो ए डी, अगर पूछा जाए कि ये कौन कौन से चीफ पिगमेंट होते हैं, ए और D, A D alpha beta carotene, ठीक, ल्यूटीन। और जो रेड कलर के लिए मोस्ट सबसे ज़्यादा तो यही है, क्वेश्चन अगर आता तो यही से कौन सा मतलब ऐसा रेड, रेड एल्गी, मतलब जो रेड एल्गी है उसमें लाल रेड कलर के लिए कौन सा रिस्पॉन्स मतलब रिस्पॉन्सिबल होता है, तो फाइकोएरिथ्रिन होता है, ठीक है। तो ये आपका रोडोफाइसी हो गया क्लास। मिक्सोफाइसी देख लेते हैं, ये मिक्सोफाइसी आपका सबसे लोअर क्लास है, ठीक है। ये मतलब ऐसा हुआ कि थोड़ा सा एक सी मतलब सीक्वेंस में नहीं हुआ, लेकिन चलो कोई बात नहीं, सबसे लोअर क्लास आपका है, सबसे लोअर क्लास। अगर आप एक सेकेंड, ये सबसे लोअर क्लास है तो इसका लोअर क्लास का मतलब कि इसमें एब्सेंट होगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन एब्सेंट होगा, ठीक है। और हायर में क्या होगा, हायर में प्रेजेंट होगा। तो सबसे जो है लोअर अगर, अगर पूछा जाए सबसे लोअर कौन सा क्लास होता है, तो जो है आपका मिक्सोफाइसी या फिर साइनोफाइसी। तो इसमें कौन से आते हैं, B G A, blue green algae, ठीक है, जिनको साइनोबैक्टीरिया हम बोलते हैं, जो कि बैक्टीरिया लाइक होते हैं, ठीक है। तो आपके कौन से मिक्सोफाइसी में साइनोफाइसी इसको बोलेंगे। इसमें जो है ब्लू ग्रीन एल्गी जो कि साइनोबैक्टीरिया आते हैं, ये मोस्टली कैसे होते हैं, फ्रेश वाटर होते हैं। आ, ये ऐसे एल्गी हैं जो मोस्टली कहाँ पाए जाएंगे, फ्रेश वाटर में पाए जाएंगे। उसके बाद में हम लोग देखें यूनिसेल्ड होते हैं, मतलब एक ही सेल्ड होते हैं, यूनिसेल्ड फिलामेंटस, मतलब एक ही सेल है और उसमें भी एक ऐसे फिलामेंटस, यूनिसेल्ड अकोशिकीय फिलामेंटस होते हैं।
ठीक है। मिक्सोफाइसिया हाँ, आपके जो ऐसा क्लास है जिसमें कि बीजी आते हैं, साइनोबैक्टीरिया, यूनिसेल्ड फिलामेंटस है, या फिर इसको हिंदी में बोलेंगे अकोशी, ए मतलब एक कोशिकीय फिलामेंटस हैं, ठीक है। इसमें सेल वॉल में क्या पाया जाएगा, अब वही चीज़ मतलब जो दो चार चीज़ें हैं वही यहाँ पे लिखी हैं कि मतलब मेन मेन क्या है। तो सेल वॉल में जो है म्यूको पेप्टाइड पाया जाएगा, ठीक है। तो मिक्सोफाइसी क्लास है, इसमें बीज साइनोबैक्टीरिया म्यूको पेप्टाइड पाया जाएगा। हेट्रोसिस्ट, अच्छा ये इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला हेट्रोसिस्ट, हेस्ट्रो ये स्पेशल सेल पाई जाती है। अच्छा ये होता क्या है, यहीं पे हम लोग देख लेते हैं। जैसे ये वाला एक है, ये एल्गी है, ठीक है, यहाँ पे एक ऐसे एच ना ऐसे इस, इस समय एच तरीके की होती, ठीक है। तो ये दो तीन तरीके के हो, मतलब पहले तो एच तरीके का जो इसमें हेट्रोसिस्ट पाई, ये सेल पाई जाती है, ये इतनी बड़ी ये सेल हो गई, ठीक है। तो ये क्या होती है, जैसे इत-, इतना बड़ा एल्गी है, फिलामेंटस है, यहाँ पे एक फिलामेंट, यहाँ पे, यहाँ पे एक फिलामेंट, यहाँ पे ये सब फिलामेंट है। तो क्या होगा, अब जब इतनी बड़ी ये सेल है हेट्रोसिस्ट, ठीक है, ऐसे आप एच एस ऐसे बना लीजिए, एच हेट्रोसिस्ट भी से आप याद, याद रहेगा। तो ये क्या होता है, यही इतनी सेल टूट के नया एल्गी बना लेती है, ठीक है। तो ये मतलब हेट्रोसिस्ट होती है। अब इसमें, अब इसको भी हम कई तरीके डिवाइड करेंगे कि ये बीच में है या फिर ये जैसे ये इतना बड़ा फिलामेंट है, या ये फिलामेंट हो गए, या हेट्रोसिस्ट सबसे नीचे पाई जाएगी, ये हो गए, ये हो गए, या फिर सबसे ऊपर पाई जाएगी, ठीक है। तो वो उतना आपको नहीं याद करना है, ये क्या है, हेट्रोसिस्ट बस मतलब इस आपको साइनोबैक्टीरिया में पाई जाएगी, जो कि एक ऐसी सेल है जो टूट के नया एल्गी बना लेती है, वो भी बीच मतलब जैसे इतना बड़ा ये है तो यहाँ पे ये ऐसे टूट जाएगी और अलग अपना वो बना लेगी, ठीक है। तो ये इसमें स्पेशल ये सेल पाई जाती है हेट्रोसिस्ट। अगर पूछ लिया जाए हेट्रोसिस्ट किस में पाया जाता है, तो आपके जो है मिक्स मिक्सोफाइसी में, ठीक है, या फिर साइनोफाइसी या साइनोबैक्टीरिया में, ठीक है। इस कैसे होते हैं, बैक्टीरिया लाइक होते हैं। सेल शोइंग प्रोकैरियोटिक। अब एक कोशिकीय है तो फिर एक कोशिकीय किस में थे, आपके प्रोकैरियोटिक में थे। जो एक कोशिकीय, मतलब एक यू कह मतलब एक कोशिकीय जो है सुकेंद्रक, तो ये किसमें प्रो, सब आपके जो प्रोटिस्टा में होंगे, ठीक है। तो ये कैसे हैं, प्रो, मतलब सोइंग प्रोकैरियोटिक हो गए, ठीक है। ऑर्गेनाइज मतलब इसमें सेल सोइंग जो है प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन शो करती है, क्योंकि मतलब एक ही जैसे यूनिसेल्ड है ना, तो प्रोकैरियोटिक उसमें हो जाएगा। पिगमेंट कौन सा है, क्लोरोफिल ए। अब इसमें भी पिगमेंट देखिए कौन सा, क्लोरोफिल ए हो गया और बीटा कैरोटीन हो गया, ठीक है। मिक्सोफाइसी या साइनोफाइसी में क्लोरोफिल ए और बीटा कैरोटीन, ल्यूटिन, जेंथोफिल, औसली, सॉरी।
बार बार रहे ऐसा करें इनको निकाल के रखते हैं, ठीक है। तो जेंथोफिल हो गए, आसिलो आसिलोजेंथिन हो गए, या सी एलो फाइकोसाइनोनिन, मतलब ए, ए जो आपका है सी एलो फाइकोसाइनिन हो गए, ठीक है। ये आपके कौन से हैं, अब एलो फाइकोसाइनोनिन हो गए। ये आपका सी एलो पाई सी एलो फाइकोसाइनोनिन है, ये आपका कैसा सिर्फ एलो फाइकोसाइनिन है, ठीक है। तो ये आपके मतलब जो है चीफ उसमें पिगमेंट हो गए, ठीक है, चीफ पिगमेंट मतलब अब इसमें रिजर्व फूड कौन सा पाया जाएगा, साइनोबैक्टीरिया टाइप है, ठीक है। तो इसमें इसके सेल वॉल में कौन सा, नैग और नैग जो कोई पॉलीमर थे, काइटिन के पॉलीमर थे, ठीक है। तो इस सेलवाल में भी ये मतलब कहाँ सेलवाल में यहाँ पे म्यूकोपेप्टाइड है, तो इसमें नैग और नैग नैम, ठीक है। ऐसे ऐसे कौन से बैक्टीरिया हैं जिनमें नैग और नैम, सॉरी, ऐसे कौन से बैक्टीरिया भी पाया जाता है और ऐसे कौन से एल्गी हैं जिनमें कि नैग और नैम पाया जाएगा, या फिर इसमें जो आपका म्यूकोपेप्टाइड पाया जाएगा। तो आपके मिक्सोफाइसी के जितने भी या साइनोफाइसी के एल्गी आएंगे वो सब इसमें आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया रिजर्व फूड हो गया। रिजर्व फूड कौन कौन सा, साइनोफाइसियन स्टार्च हो गया। कौन सा है सबसे पहले, साइनी साइनोफाइसी है तो साइनोफाइसियन स्टार्च हो गया, ठीक है। ग्लाइकोजन हो गया, ग्लाइकोजन बैक्टीरिया में था, ठीक है, तो ग्लाइकोजन हो गया एंड साइनोफाइसिन हो गया। कौन, साइनोफाइसी और साइनोफाइसिन, और ये कौन सा ग्लाइकोजन हो गया। बैक्टीरिया से अगर आप याद, बैक्टीरिया के समथिंग अगर कोई चीज़ पूछ रहा एल्गी में है, ठीक है, जैसे बैक्टीरिया में कुछ चीज़ें होती वो एल्गी में पाई जाती है, अगर उनसे कोई रिलेटेड कोई चीज़ पूछ रहा है तो आप डायरेक्ट मिक्सोफाइसी या फिर साइनोफाइसी लगा देंगे। ये सबसे लोअर एल्गी है भाई। यहाँ सबसे जो है आपका जो है जो फंजाई हम लोग पढ़े थे, ठीक है, फंजाई में ड्यूटेरोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज से उसके बाद में एल्गी आ गया था, तो एल्गी में सबसे जो फर्स्ट वाला है मिक्सोफाइसी, ठीक है। तो इसमें क्या था, एब्सेंट था सेक्सुअल, और इसमें भी क्या है, एब्सेंट है सेक्सुअल, ठीक है। तो इतना आप लोग याद रखिएगा। और ये कैसे हैं एल्गी, कैसे हैं, बैक्टीरिया लाइक हैं, तो इसमें साइनोफाइसिन या साइनो इरिथिन वगैरह जो है एलो एलोफाइकोसाइनोनिन पाया जाएगा। रिजर्व फूड साइनोफाइसियन स्टार्च या ग्लाइकोजन एंड साइनोफाइसियन प्रोटीन, ठीक है, साइनोफाइसिन स्टार्च जिसको ग्लाइकोजन बोलते हैं या फिर साइनोफाइसिन जो है प्रोटीन, ठीक है, तो ये आपके इसमें पाए जाएंगे। इसमें एब्सेंट होते हैं जो स्पोर इसके एब्सेंट होते हैं। पिछले वाले जो आपका रोडोफाइसी था उसमें भी जो स्पोर मतलब एब्सेंट थे, उसमें जो स्पोर नहीं पाए जाएंगे, ठीक है। और इसमें एब्सेंट फ्लैजिलेटेड बॉडी होती है, अगर एब्सेंट फ्लैजिलेटेड बॉडी है बॉडी है तो फिर क्या होंगे, नॉन मोटाइल होंगे, ठीक है। और इसमें और हम लोग देखे थे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी एब्सेंट है, आप सबसे पहले बताए थे कि ऐसे एल्गी कौन से हैं जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है, तो आपके मिक्सोफाइसी के जो है वो इसमें एब्सेंट होगा। जैसे कि एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, नॉस्टोक, ऑसिलेटोरिया, एनाबिना, ठीक है। नॉस्टोक कैसी इसकी कॉलोनी है, बॉल बॉक्स की कैस, कैसी कॉलोनी है, मोटाइल है, नॉन मोटाइल है, ये सब हम लोग सबसे इससे वाले पहले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। नॉस्टॉक, ऑसिलेटोरिया, नॉस्टॉक, एनाबिना, ऑसिलेटोरिया, ठीक है, ये आपके मिक्सोफाइसी के मेंबर हैं, साइनोफाइसी के मेंबर हैं। यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं एल्गी जो है लाइफ साइकिल इनकी, ठीक है। तो लाइफ साइकिल हम लोग, ए, आपको जो है क्लास, हाँ ये क्लास इतनी ही पढ़नी है आपको है, मेनली जो क्लास है ये आपकी इतनी ही पढ़नी है। जो, ए, दो आपकी इससे पहले वाले लेक्चर में हो गई, ठीक है, तो यहाँ पे हो गई, ए, तीन यहाँ पे हो गई, तो आपके जो है पांच लेक्चर, पांच जो क्लासें पढ़ा दी गई, बाकी पाँच छः जो क्लासेज हैं उससे से क्वेश्चन वगैरह मतलब पांच उसको भी हम अगर होगा तो नेक्स्ट लेक्चर में उसमें मेन मेन पॉइंट, या फिर उसको आप जो इससे पहले वाला जो फ्लो चार्ट पढ़ा है तो उसमें से आप लोग देख लीजिए, उसमें मेन मेन जो है सबसे बढ़िया दिया उसी में पूरा मतलब फ्लो चार्ट में दिया है, इस क्लास में कौन सा पिगमेंट है वो सब दिया है, ठीक है। तो हम लोग एल्गी की जो लाइफ साइकिल है या लाइफ पैटर्न है उसको हम लोग देख लेते हैं। उसके बाद में कुछ इसके स्पेसिफिक जो जेनरा हैं या फिर मेंबर हैं हम लोग उनको पढ़ेंगे, ठीक है। तो एल्गी जो है लाइफ साइकिल पैटर्न कैसा है, हैप्लो, हैप्लॉन्टिक है। सबसे पहले जैसे इसको मतलब तीन चार तरीके से लाइफ साइकिल ही कंप्लीट होती है, ठीक है। हम लोग जैसे देखें ना इसमें कौन मतलब जैसे इससे पहले वाली थी लाइफ साइकिल हैप्लोबायोटिक थी, डिप्लोबायोटिक थी, ठीक है। अब इसमें हम लोग देख रहे हैं कौन कौन से है, अब हैप्लोबायोटिक यहाँ पे तो दिया है, लेकिन इसमें होता क्या है, हैप्लोबायोटिक जो हो, हैप्लो, हैप्लॉन्टिक होती है जो है लाइफ साइकिल, उसमें क्या होता है, सबसे पहले एन, एन क्या है, गैमेटोफाइट है, ठीक है। एन जो गैमेटोफाइट होता है, गैमेटोफाइट मतलब खाली एन होता है, गैमेटेंजिया बनाता है, गैमेटेंजिया बन, जब गैमेटेंजिया बनेगा तो उसमें क्या मेल फीमेल दो गैमेट बन जाएंगे, एक मेल और फीमेल बन जाएंगे, ठीक है। ये जब मेल फीमेल जब एन एन होंगे, कैसे होंगे, एन एन होंगे, जब दोनों एन एन, ठीक है, गैमेटेंजिया एन, ये एन, फिर ये भी एन एन होंगे दोनों, ठीक है। तब ये मिलाएंगे, यहाँ पे फर्टिलाइज करेंगे तो फिर ये टू एन बन जाएंगे, ठीक है। तो हैप्लॉन्टिक कैसा है, गैमेटो, गैम, गैमेटोफाइट, उसके बाद में ये गैमेटेंजिया हो, गैमेटेंजिया क्या करेगा, मेल फीमेल दोनों बनाएगा, दोनों आपस में फर्टिलाइज हो जाएंगे, फिर ये क्या जाइगोट टू एन बना देंगे, ठीक है। अब जाइगोट बन जाएगा तो जाइगोटिक फिर मियोसिस हो जाएगी, जब जाइगोटिक मियोसिस हो गई तो मियोस्पोर बनेगा, वो कैसा होगा, सिर्फ एन का होगा, ठीक है। तो हैप्लॉन, तो इसमें अगर एन का होगा, फिर इसके बाद में हम लोग जब ये इसको फिर ये जर्मिनेट हो जाएगा, जर्मिनेट होके फिर ये क्या बनाएगा, गैमेटोफाइट या फिर एन स्टेज आ जाएगी, ठीक है। तो ये कौन सी आपकी हैप्लॉन्टिक आपकी जो लाइफ साइकिल हो गई, ठीक है। अब हम लोग देख लें डिप्लॉन्टिक। हैप्लॉन्टिक मतलब सिर्फ हैप्लो मतलब एच एन और डिप्लो मतलब टू एन, एन है मतलब गैमीट हो गया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे स्पोर हो गया। इसमें फाइनली क्या बनेंगे, गैमीट बनेंगे, इसमें फाइनली क्या बनेंगे, स्पोर बनेंगे, ठीक है। टू एन स्पोरोफाइट होता है, ठीक है। तो स्पोर, अब इसमें यहाँ पे हम स्पोरोफाइटिक इससे देख लेते हैं, टू एन हो गया स्पोरोफाइट, टू एन हुआ, उसके बाद में अब जब टू एन का है तो इसमें जब गैमीट बनेंगे तो टू एन के बनेंगे, ठीक है। तो टू एन के गैमीट बने, इसमें मियोसिस हुई भाई, इसमें कहाँ पे, इसमें गैमीट में टू एन है तो इसमें मियोसिस हुई, फिर इसके बाद में दोनों जब मेल और फीमेल गैमीट अलग अलग जब हो जाएंगे तो मेल और फीमेल हो जाएगा, तब ये गैमीट कैसे हो जाएंगे, एन हो जाएंगे। जब टू एन है तो मेल फीमेल जब हमेशा मेल फीमेल जब अलग अलग हुए तो एन ही होता है, तो वहाँ पे एन एन हो जाएंगे, उसके बाद में गैमीट एन हो जाएंगे, फिर ये एन, जो है दोनों आपस में मिलके टू एन टू एन हो जाएंगे, ठीक है। इनका फर्टिलाइजेशन जब होगा दोनों को मिलके तो फिर टू एन हो जाएंगे, टू एन से फिर क्या होगा, टू एन जब ये जर्मिनेशन होके फिर स्पोर बना लेंगे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा मतलब इसमें दिमाग भी नहीं लगाना और आपको इतने समझना है कि कैसे क्या होता है, ठीक है। तो हम लोग आगे और देखते हैं आइसोमॉर्फिक क्या होता है। गैमेटोफाइट इसमें क्या होता है, गैमेटोफाइट एन होता है, फिर गैमेटेंजिया कैसे एन होते हैं। अब गैमेटोफाइट एन है तो गैमेटेंजिया भाई सिंपल सी बात है होंगे। फिर दोनों जब इसमें मेल फीमेल होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, तब जाइगोट बनता है, तो ये कैसा होता है, टू एन का होता है। अब आप लोग देखिए जाइगोट हमेशा कैसा बनता है, two N two N two N. अब जब उसमें फर्टिलाइजेशन होगा तो, तो जब गैमीट बनेगा तो टू एन ही बनेगा, ठीक है। तो इसमें भी फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट टू एन बना जाके स्पोरोफाइट जब जाइगोट टू एन होगा तो स्पोरोफाइट कैसा होगा, या फिर स्पोर टू एन हो जाएगा, इसमें इस मियोसिस हो जाएगी, स्पोरोफाइट में मियोसिस होके स्पोर एन बना लेगा, ठीक है। स्पोर एन बना के फिर ये जर्मिनेशन होके गैमेटोफाइट एन हो जाएगी, तो आइसोमार्फिक हो गई आपकी life cycle. Heteromorphic life cycle कैसी होती है, जो है मार्फोलॉजी की, मतलब इसमें आपको नहीं पढ़ना है, डिस्टिनेक्ट होती है, ठीक है। गैमेटोफाइट स्टेज और स्पोरोफाइट स्टेज मार्फोलॉजिकली डिस्टिनेक्ट होती है, तो आपको इतना इसमें पढ़ना है। ट्राइमार्फिक कैसी होती है, ट्राइमार्फिक, ट्राइमार्फिक हैप्लो, ट्राइमार्फिक में ट्राइमार्फिक हैप्लो, हैप्लोबायोटिक, ठीक है, मतलब इसमें दोनों पाई जाएंगे, हैप्लो, हैप्लॉइड और फिर हैप्लॉइड और डिप्लॉइड, ठीक है। तो कैसी हो जाएगी, हैप्लोबायोटिक हो जाएगी, जो कि बैट्राकोस्पर्मम में पाया जाएगा।
आर एम, ये कैसा बेटा को रेड एल्गी है, ठीक है। आप लोग देखिए रेड एल्गी बेट्राकोस्पर्मम ये आपका कैसा है, ट्राइफेजिक जो है टाइप, मतलब जो आपका ट्राइफेजिक जो है हैप्लॉइड और डिप्लॉइड दोनों पाए जाएंगे, तो फिर हैप्लो बायोन्टिक हो जाएगी जो आपकी बेट्राकोस्पर्मम में है। अगर ट्राइफेजिक डिप्लो बायो डिप्लो हैप्लोएंटिक है तो पहले डिप्लोएंटिक फिर हैप्लोएंटिक, पहले ये वाली पाई जाएगी फिर ये वाली पाई जाएगी, डिप्लो हैप्लोएंटिक हो जाएगा, ठीक, जो कि ये पाइल पॉली साइफोनिया में पाई जाती है, ठीक है। तो ये आपके इस तरीके से मतलब इतने वो आपकी जो है लाइफ साइकिल मतलब इस तरीके से कंप्लीट होती है। तो सबसे एक बार और देख लेते हैं, क्या एन बना गैमेटोफाइट, फिर क्या हुआ गैमेटोफाइट, जब गैमेटे गैमेटोफाइट हुआ गैम, फिर उसके बाद गैमेटे गैमेटेंजिया बने, उसके बाद मेल फीमेल गैमेट बन गए, फर्टिलाइजेशन हो गया, जाइगोट बन गया, जाइगोट से जाइगोटिक मियोसिस से स्पोर बन गया, स्पोर से फिर जर्मिनेशन होके गैमेटे गैमेटोफाइट बना लिया, ठीक है। तो ये कैसी है, मतलब इसकी जो है डोमिनेंट या फिर अगर देखा जाए तो गैमेटोफाइट एन है तो हैप्लो, हैप्लो मतलब एक होता है, डिप्लो मतलब दो होता है, ठीक है। तो गैमेटेंजिया में या फिर गैमेटोफाइट एन है तो इस तरीके से डिप्लो में टू एन होना, तो स्पोरोफाइट टू एन हो गया, फिर गैमेट बना, गैमेट से फिर मियोसिस हुई, तो मियोसिस जब होगी तो गैमेट एन होगा बना जाके, और फिर दोनों जब इसमें फर्टिलाइजेशन हुआ गैमेट टू एन बना जाके, ठीक है। जब एन एन मतलब दोनों वो थे, और गैम फिर इसमें जो आगे जब फर्टिलाइजेशन हुआ तब फिर टू एन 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 के थे दोनों, और फिर ठीक है, और फिर इसमें जब फर्टिलाइजेशन हुआ तो फिर टू एन बन गए, और टू एन से फिर जर्मिनेशन होके टू एन स्पोरोफाइट बना लिए, ठीक है। और ऐसे एक बार और फिर देख लेते हैं आइसोमॉर्फिक गैमेटोफाइट, फिर गैमेटेंजिया गैमेटे दोनों होके फर्टिलाइजेशन किया, फर्टिलाइजेशन जाइगो जाइगोटिक, जाइगोटिक के बाद स्पोरोफाइट टू एन, और फिर मियोसिस होके स्पोर बना लिया, स्पोर जर्मिनेशन होके गैमेटोफाइट स्टेज हो गई, ठीक है। हेट्रोमॉर्फिक में गैमेटोफाइट या फिर डिस्कनेक्ट होती हैं दोनों गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट स्टेज। ट्राइमॉर्फिक में पहले हैप्लो मतलब हैप्लोन्टिक फिर और डिप्लॉन्टिक होगी, उसमें डिप्लॉन्टिक फिर हैप्लोन्टिक होगी, ठीक है। बैट्राकोस्पर्मम में इसमें पॉलीसाइफोनिया होगी। ये आपके हो गए। अच्छा, हम अब क्या करते हैं, ये लाइफ साइकिल इनकी जो है इस तरीके से कंप्लीट होती है, ठीक है। और जब इनके मतलब ये तीन तरीके से हम लोग लाइफ साइकिल देख लिए कि कैसे कैसे इनकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है। उसके बाद में हम लोग कुछ इनके जो हैं स्पेशल जेनरा हैं, ठीक है, कुछ मेंबर इनके स्पेशल हैं, तो हम लोग वो मेंबर पढ़ लेते हैं, देखते हैं मतलब कौन कौन से मेंबर जो हैं आपके मोस्टली छः से सात पाँच छः जो हैं, जहाँ से क्वेश्चन अगर कोई मेंबर से लेता है तो वहीं से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो हम वहाँ से कोई जो है इनको एक एक जो है मेंबर इसका जो है अलग से पढ़ लेंगे। तो उसमें कौन सा मतलब पिगमेंट और ये सब, बाकी हम जो है देखा जाए तो क्लास पूरा अगर क्लास याद करें तो उसमें से ही पता हमको पता चल जा रहा है कि जैसे रोडोफाइसी जब क्लास पढ़े थे तो उसमें कौन कौन से जैसे बैट्राकोस्पर्मम आ गया था आपका, तो बैट्राकोस्पर्मम में कौन सा आपको रोडोफाइसी में ये लाल शैवाल होगा। इस तरीके से हम लोग याद करना चाहें तो ऐसे भी याद कर सकते हैं। जब रोडोफाइसी आपका पढ़े थे तो इसमें बैट्राकोस्पर्मम जैसे आपका एक एग्जाम्पल था, तो इसमें अगर रेड पिगमेंट देखा जाए तो फाइको इरिथ्रिन होगा, ठीक है। ये कैसे शैवाल होंगे, लाल शैवाल होंगे, ठीक है। इसमें जो है कौन सी वो पाई जाएगी लाइफ साइकिल, हैप्लो मतलब हैप्लो बायोन्टिक या फिर डिप्लोबायोन्टिक दोनों स्टेज पाई जाएंगे, या फिर इसको ट्राइमॉर्फिक बोल सकते हैं, ठीक है, ट्राइमॉर्फिक, ठीक है, या फिर हम इसको डिप्लो, क्योंकि हैप्लॉन्टिक और डिप्लॉन्टिक दोनों हैं, ठीक है, हैप्लॉन्टिक और डिप्लॉन्टिक है तो फिर ट्राई, ट्राई मतलब ट्राईफेजिक या फिर ट्राईफेजिक टाइप या फिर ट्राईमॉर्फिक भी बोल सकते हैं। तो ये आपकी तो ऐसे भी अगर हम लोग याद करना चाहें तो ऐसे भी याद कर सकते हैं। बाकी इसके जो स्पेशल में कुछ थोड़ा सा अलग से भी पढ़ना है तो हमको चार, दो चार हैं इसके मेंबर, हमको अलग-अलग करके इनकी स्टडी कर लेंगे तो उससे और भी हम लोगों को आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका अब देखते हैं सबसे पहले क्लाइ क्लेमाइडोमोनास, जो कि मतलब क्ले किस उसका मेंबर है, और या फिर इसके बारे में हम पूरा डिटेल में पढ़ते हैं। क्लेमाइडोमोनास ये कैसा है, फ्री लिविंग है, मतलब ये क्या आराम से बढ़िया मस्ती के साथ में तैरता रहेगा, मतलब फ्री लिविंग है, किसी की इसका फ्री है, किसी की ये नहीं है कि तुम यहाँ पे इस, इस सब स्टेशन से चिपको या फिर जाके वहाँ जाओ या वहाँ जाओ, ये फ्री है, मतलब फ्री लिविंग है, कोई मतलब कोनो मतलब किसी से नहीं है, ठीक है। एक्वेटिक है, जलीय है। अच्छा, कुछ ऐसे ये जलीय है, कुछ ऐसे भी थे जो मतलब क्रैपो क्रैपो क्रायोफिलस फिलस थे, हर्मोफिलस थे, या फिर हर्मोफाइड, फिर कई मतलब तरीके से थे। आप लोग शुरुआती क्लास में से आप लोग देख चुके हैं, ठीक। एक्वेटिक है, यूनिसेलुलर है, अकोशिकीय मतलब एक कोशिकीय है, फ्लैजिलेटेड है, इसमें क्या है फ्लैजिला पाए जाएंगे। और इसमें ग्रीन एल्गी जैसे कौन से है, ये आपका कैसा है, ग्रीन एल्गी है, कैसा है, क्ले क्लेमाइडोमोनास ग्रीन एल्गी है, ठीक है। आ, ये कहाँ अमोनियम रिच फ्रेश वाटर, ऐसा मतलब जो फ्रेश वाटर होगा जिसमें अमोनिया पाई जाएगी पर्याप्त। भाई कहाँ अगर जैसे कोई पूछ ले क्वेश्चन में कि ऐसे एल्गी का आप नाम बताया जाए कि जो कि अमो, अमोनिया रिच वाटर में पाया जाएगा, जहाँ पे मतलब अमोनिया बहुत ज़्यादा हो, तो ऐसे मतलब ऐसा वाटर जिसमें अमोनिया बहुत ज़्यादा हो तो वहाँ पे कौन सा एल्गी पाया जाएगा, तो आपका क्लेमाइडोमोनास पाया जाएगा, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन हम लोग मतलब कुछ भी कहीं से भी आ सकता है। तो इसमें अब्सेंट है सेलुलर, मतलब इसमें क्या है, जो सेलुलोज इसमें अब जो है अब्सेंट आपका है, मतलब सेलवाल में सेलुलोज अब्सेंट है। और इसमें जो अब ग्लाइको प्रोटीन भी जो उसमें मतलब सेलुलोज अब्सेंट है, लेकिन जो प्रेजेंट क्या है, ग्लाइको प्रोटीन जो है आप इसमें प्रेजेंट है, ठीक है। तो हम लोग देख लिए क्लेमाइडोमोनास कैसा है, मुझे ऐसी जगह पाया जाएगा जहाँ पे मोस्टली जो है अमोनिया रिच वाटर हो, ठीक है। तो ये यहाँ पे हो गया। और उसके बाद में हम लोग देखते हैं कि आगे मतलब इसमें क्या क्या है। सिंगल न्यूक्लियस होता है इसमें, यूनिसेलुलर यूनिन्यूक्लियस है, ठीक है। यूनिसेल यूनिसेलुलर तो हो गया या आ, ये आपका यूनिसेलुलर और यूनिन्यूक्लियस होते हैं, सिंगल न्यूक्लियस पाया जाएगा, एक ही सेल है इसमें एक ही न्यूक्लियस है, यूनि सिंगल न्यूक्लियस होगा, ठीक है। कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल पाई जाएंगी, कॉन्ट्रैक्ट जिसमें क्या है, दो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल, अगर जैसे यहाँ पे है वह एक न्यूक्लियस और एक ये, दो ये कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल पाई जाएंगी। ये कैसे ऑस्मोरेगुलेशन या फिर एक्सक्रीशन का काम मतलब करती हैं। आ, आपके जो है यूग्लिना वगैरह जो है इसमें मतलब वो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल पाई जाती हैं। ऑस्मोरेगुलेशन मतलब जैसे कि ये पानी को एब्जॉर्ब करती हैं, उसके बाद में एक्सरे उसका उससे जो है न्यूट्रिशंस लेके उसका एक्सक्रीशन कर देती है। मतलब पानी जैसे अब आपका जो बात कहीं है एक्वेटिक है तो ये क्या करेंगे क्लेमो, भाई ऐसे आप समझो क्लेमाइडोमोनास कैसा एक्वेटिक है, ये जो अमोनिया रिच वाटर में पाया जाता है, तो अमोनिया रिच वाटर में पाया जाता है तो इसको आ, इसमें एक कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है दो, तो ये कैसे मतलब ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में काम करती हैं। अब इसका मतलब क्या, जब वाटर में रहता है तो वहाँ से जो आपके कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल है तो उस पानी को एब्जॉर्ब कर लेंगे, फिर उसमें से जो है न्यूट्रिशन ले लेंगे, उसको फिर बाहर छोड़ देंगी, ठीक है। तो कॉन्ट्रेक्टाइल जो वैक्यूल है इनका कार्य यही होता है कि वाटर को पहले एब्जॉर्ब करना, उससे फिर न्यूट्रिशन लेके फिर उसको बाहर छोड़ देती हैं, ठीक है। तो ये आपका यहाँ तक हो गया। कौन दो दो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल होती है, ऑस्मो रेगुलेशन और एक्रेशन का काम करती हैं, ठीक है। इसका जो है क्लोरोप्लास्ट जो कैसा है, कप शेप्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी बहुत जाता है कप शेप्ड, कप शेप्ड। और वॉल बॉक्स का भी, आपका वॉल बॉक्स जो था उसका भी मतलब क्लेमाइडोमोनास और फिर वॉल बॉक्स, इन दो का जो है क्लोरोप्लास्ट आपका कप शेप्ड था, ठीक है। और फिर क्लोरो रेड आई, आई स्पॉट या फिर पायरिनॉइड। पायरिनॉइड क्या है, देखो पायरिनॉइड अगर देखा है नहीं, ठीक है, तो ये आपका हो गया और ये हो गया, ये क्या है, प्रोटीन हो गई, ये क्या है, स्टार्च हो गया। पायरेनॉइड ऐसा स्ट्रक्चर्स हैं जो कि, अ, उसमें प्रोटीन होगा और उस प्रोटीन के ऊपर चारों ओर स्टार्च पाया जाएगा। इसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है कि स्टार्च अंदर है या फिर प्रोटीन बाहर है, मतलब क्या, तो उसमें प्रोटीन है जो प्रोटीन अंदर है और उसको जो है घेरे है कौन सा, स्टार्च है, ठीक। तो पायरेनॉइड क्या है, इसमें क्लेमाइडोमोनास में पायरिन मतलब पायरेनॉइड पाया जाता है, जो कि उसमें पायरेनॉइड क्या है, इसमें प्रोटीन इनर है और फिर आउटर क्या है, स्टार्च है, ठीक है। तो पायरेनॉइड होगा फॉर स्टोरेज ऑफ स्टार्च। तो ये क्या करता है, स्टार्च का आ, प्रोटीन हो गई आपकी इनर और फिर स्टार्च आपका बाहर होगा, तो यही आपका जो है स्टोरेज इसका फूड है, ठीक है, क्लेमाइडोमोनास का। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो स्पोर के द्वारा, जो स्पोर फॉर्मेशन मतलब पालमेला स्टेज होता है, ठीक है। अब पाल पालमेला स्टेज मतलब पालमेला स्टेज ये कैसे हो जाती है इसमें, तो इसमें है टॉक्सिक केमिकल जो निकलता है अनफेवरेबल कंडीशन, ठीक है, जो टॉक्सिक इसमें एक टॉक्सिक केमिकल निकलता है, मतलब निकलता है, तो उसी वजह से इसमें पालमेला स्टेज आ जाती है। रिस्पॉन्सिबल टू टॉक्सिक केमिकल जो है पालमेला स्टेज रिस्पॉन्स टू मतलब केमिकल नहीं sorry palmella stage response to chemical toxic substance, ठीक है। तो पालमेला स्टेज जो है इसके लिए टॉक्सिक जो है स्टेज के लिए टॉक्सिक केमिकल जो है आपका वही रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, या फिर अनफेवरेबल वाटर कंडीशन में, ठीक है। तो ये आपका इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है, आ, जब आपका क्लेमाइडोमोनास आप पढ़ोगे तो इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एनोबिलस फ्यूजन या फिर टू कंप्लीट गैमीट फ्यूजन के द्वारा होता है, मतलब से, सेक्सुअल दो गैमीट होंगे तो उसमें फर्टिलाइजेशन वगैरह होगा, तो उसमें फ्यूजन के द्वारा इसमें टू कंप्लीट गैमीट, जो दो कंप्लीट मेल फीमेल होंगे गैमीट दोनों आपस में जब फ्यूजन करेंगे तब फिर इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा उस तरीके से। लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक इस तरीके की होती है। हैप्लॉन्टिक तरीके में आपने देखा था क्या था, सबसे पहले हैप्लॉन्टिक में एन बना था, आप इतना याद रखिए, हैप्लॉन्टिक एन डिप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक ये एन मतलब गैमीट और डिप्लॉन्टिक मतलब स्पोर, ठीक है। तो लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक हो गई, क्लेमाइडोमोनास की लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक हो गई। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं एक दूसरा क्ला जो है जनरा हम लोग देख लेते हैं कौन सा, यूलोथ्रिक्स। तो हम लोग अगर देखें तो क्लेमाइडोमोनास के बारे में दो चार चीज़ें ऐसे ही मतलब हम लोग देख सकते हैं कि ये कैसा है। सबसे पहले अगर देखें तो क्लेमा फ्री लिविंग हो जाता है, ये कहीं भी तैरता रहता है, वाटर में है, अमोनिया रिच वाटर में पाया जाता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें फ्यूजन के द्वारा होता है। और इसमें पायरेनॉइड जो है, ये जो पायरेनॉइड बताया था यहाँ पे आप लिख लीजिए, ओ डी पायरोनाइड, ठीक है। ये इसका रिजर्व फूड है, रिजर्व फूड फैट, नहीं नहीं एक सेकंड, आप लोग यहाँ पे ऐसे लिख लीजिए इसको तो भी याद रहेगा क्योंकि बहुत कन्फ्यूजन होता है। प्रोटीन, ये प्रोटीन हो गई और उसके बाहर ये जो आपका ये स्टार्च हो गया, ठीक है, बीच में प्रोटीन और बाहर स्टार्च है आपका, ठीक है। तो क्लेमाइ जो आपका क्लेमाइडोमोनास है, तो ये है यहाँ तक अगर हम लोग देखेंगे तो क्लेमाइडोमोनास यहाँ तक आपका कंप्लीट हो गया। यूलोथ्रिक्स देख लेते हैं। यूलोथ्रिक्स कैसा अनब्रांच होता है, इसमें ब्रांचिंग नहीं पाई जाती है, फिलामेंटस है अगर ब्रांच अनब्रांच, अगर ब्रांच शब्द आ जाए, ठीक है, ब्रांचेड अगर आ जाए तो इसका मतलब आप समझ जाइए कि फिलामेंट है इसमें। फिलामेंट भाई होंगे तभी तो ब्रांच बनेगी आगे जाके। जैसे ये, ये आपका, ये आपका, ये, ये मतलब फिलामेंट बन गया, ये यहाँ पे फिलामेंट बन गया, ये फिर बन गया, तो इसी तरीके से इसमें फिलामेंट अगर नहीं होंगे तो फिर ब्रांच नहीं होंगी। तो अगर फिलामेंट आ रहा तो फिर ब्रांचिंग ज़रूर पाई जाएगी, ठीक है। तो फिलामेंट अनब्रांच होंगे, मतलब कोई ब्रांचिंग भी नहीं, अनब्रांचेड फिलामेंटस होते हैं, ठीक है। एल्गी हैं, कैसे हैं? ग्रीन एल्गी हैं। अच्छा ग्रीन एल्गी और कोई एक बता दो कौन सा है, कोई ग्रीन एल्गी? अरे अभी इससे पहले क्लेमाइडोमोनास, ठीक है, वॉलवॉक्स वगैरह कैसे ग्रीन एल्गी आपके हैं, ठीक है। जो ये कैसा है, फ्रेश वाटर पाया जाता है, मतलब स्वच्छ जल में या फिर मीठे जल में पाया जाता है। लोअर मोस्ट सेल, ठीक है, कलरलेस, कलरलेस फंक्शन होता है, ठीक है। आ, नहीं नहीं, इसमें जो है ग्रीन्स जो होती हैं, ग्रीन एल्गी तो इसमें ग्रीन सेल्स जो होती है वही मतलब इसमें होती फंक्शनल होती है, कलरलेस नहीं नहीं लोअर, हाँ लोअर मोस्ट जो सेल होती है कलरलेस होल्ड फास्ट कैसा, अच्छा ये हाँ फ्रेश वाटर जो है थिन से जो इसका कवरिंग होती है, सॉरी जिसकी कवरिंग होती है यूलोथ्रिक्स की, वो थिन होती है और इसमें म्यूसलेज जो कि शीत है, एक म्यूसलेज की शीत पाई जाती है उसके ऊपर, ठीक है। यूलोथ्रिक्स में जो आप यूलोथ्रिक्स जो एल्गी है उसके ऊपर जो कवरिंग होती है वो मतलब थिन होती है और म्यूसलेज म्यूसलेज की कवरिंग होती है, ठीक है। तो ये आपका हो गया hold fast lower hold fast क्या था, जो है एल्गी सबस्ट्रेटम से चिपकने के लिए होल्ड फास्ट आते थे, मतलब उसमें लगे होते थे, तो लोअर मोस्ट कलरलेस फंक्शनल होते हैं। वैसे मोस्टली क्या होते हैं, होल्ड फास्ट क्या नॉन फंक्शनल होते हैं, लेकिन इसमें कलरलेस होते, कोई कलर नहीं होगा, लेकिन है एल्गी ग्रीन एल्गी, लेकिन कलरलेस होंगे, लेकिन फंक्शनल होंगे इसमें, ठीक है। ये इसमें बहुत ही अगर देख ले होल्ड फास्ट किसमें कलरलेस है या फिर फंक्शनल है, तो आपकी कौन सा यूलोथ्रिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें सेलवाल कैसी पाई जाती है, सेलवाल इनर, इसमें से ये बहुत मतलब कंफ्यूजिंग वाला है, इनर मतलब इनर वाली जैसे ये आपकी सेलवाल हो गई, ठीक है, तो यहाँ पे इनर हो जाएगा, तो इनर वाला ये कैसी है, इनर सेलुलोज की होगी, और आउटर प्रोटोपेक्टिन की होगी, ठीक है। तो जो है इसकी सेल वॉल मतलब दो उसमें दो लेयर में होती, तो इनर वाले में सेल वॉल मतलब अंदर सेल वो से आपका सेलुलोज होगा और आउटर जो बाहर होगी प्रोटोपेक्टिन होगी, जो कि इनसॉल्युबल है, ठीक है। इनसे मतलब वाटर में सेलुबल मतलब जो भी सेलु सेलुएबल नहीं है, ठीक है। तो इनर हो गई आपकी सेलुलोज और आउटर हो गई प्रोटोपेक्टिन हो गई। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें वह वॉलवॉक्स में कैसे होता है? फ्रेगमेंटेशन के द्वारा होता है, टूट के मतलब हो जाता है जो स्पोर के द्वारा, या फिर पालमेला स्टेज, ठीक है। अब पालमेला स्टेज के लिए कौन सा टॉक्सिक जो केमिकल जो था वो रिस्पॉन्सिबल था पालमेला स्टेज के लिए। पालमेला के द्वारा एप्लानोस्पोर या फिर हाइपनोस्पोर एंड एकाइनीट्स या फिर ओनली ग्रीन एल्गी, ठीक। एकाइनीट्स अगर अच्छा यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट, एकाइनीट्स एसेक्सुअल अगर एकाइनीट्स अगर इसमें बन हो रहा है, मतलब ये जो एकाइनीट्स प्रोसेस से हो रहा है, तो ये सिर्फ आपके जो है ग्रीन एल्गी इसी में पाए जाएंगे और बाकी कहीं नहीं देखे जाएंगे, ठीक, ओनली ग्रीन एल्गी, ठीक है। Cells take part of reproduction, जो कि ग्रीन इसके, और इसकी जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ग्रीन, जो इसकी ग्रीन सेल्स होती हैं वो कैसी जो भाई होल्ड फास्ट में कलरलेस है, जहाँ पे ग्रीन इसकी सेल्स ही मतलब क्या होती है रिप्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, ठीक है। जैसे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जैसे ग्रीन ये आपका हो गया, तो यहाँ पे अगर ग्रीन, यहाँ पे ग्रीन सेल है तो ये क्या होंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए फेवरेबल होंगी या फिर रिस्पॉन्सिबल होंगी, या यही मतलब जो है ग्रीन सेल थी मतलब किस में लेंगी, रिप्रोडक्शन में भाग लेंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है, थ्रू आइसोगैमी, ठीक है, सिमिलर गैमीट जिसके थे आइसोगैमी और gamete are biflagellate and produce like zoospore, ठीक है। तो गैमीट कैसे हैं इसके, बाईफ्लैजिलेटेड मतलब दो फ्लैजिला वाले हैं और इसमें क्या जो स्पोर बनते हैं, ठीक है। गैमीट के गैमीट कैसे हैं, बाईफ्लैजिलेटेड, वही क्या करते हैं जो स्पोर का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तो ये आपका यहाँ तक। अब जो स्पोर है मतलब एसेक्सुअल जो कि क्या है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। और अगर हम लोग देखें तो इसकी लाइफ साइकिल भी देख लेते हैं। लाइफ साइकिल हैप्लो मतलब हैप्लॉन्टिक और जो है डोमिनेंट इसकी फेज होती है। हैप्लोबायोटिक उसकी कैसी थी लाइफ साइकिल, हैप्लॉन्टिक थी आ, आपके जो है क्लेमाइडोमोनास की हैप्लॉन्टिक थी, और इसकी कैसी है हैप्लॉन्टिक है लेकिन ये एज डोमिनेंट फेज होती है, होती डिप्लॉन्टिक भी है लेकिन सिर्फ वो मतलब ऐसे ही होती है, उसका कोई वर्क नहीं होता, उसमें कोई वो डोमिनेंट नहीं है, मतलब तो डोमिनेंट आपकी हैप्लॉन्टिक है, डिप्लॉन्टिक सिर्फ मतलब रिप्रेजेंटेटिव होती है, ठीक है, नॉन वर्किंग ऐसे समझो, सिर्फ दिखावा करती है, बाकी कोई इसका काम नहीं होता है। हैप्लॉन्टिक क्या है, डोमिनेंट फेज होती है इसकी लाइफ साइकिल, जैसे हो, होप्लोफेज या फिर डिप्लोफेज, सिर्फ रिप्रेजेंटेड ओनली, ठीक है। डिप्लोफेज इसकी क्या है, रिप्रेजेंटेटिव ओनली है। जाइगोटिक और जीओस्पोर विच अंडरगोज मियोसिस, जिसमें कि मतलब विच अंडरगोज मियोसिस होके रिडक्शन डिवीजन या फिर जर्म इनेक्शन होता है, ठीक है। तो लाइफ साइकिल इसमें आप इतना याद रखिए, हैप्लॉन्टिक होती है, डोमिनेंट होती है, और फिर जो आपकी डिप्लॉन्टिक होती है वो सिर्फ मतलब ये सब इतना याद ना याद करके तो इतना ही आप हैप्लॉन्टिक डोमिनेंट फेज होती है, और जो डिप्लॉन्टिक है, डिप्लॉन्टिक ओनली रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव स्टेज है, ठीक है। तो ये आपकी जो है हैप्लॉन्टिक क्या है, डोमिनेंट है, और जो है डिप्लॉन्टिक इसके सिर्फ रिप्रेजेंटेटिव स्टेज है, ठीक है। इसका कोई न, मतलब वर्क वो या फिर कहें तो इसमें कोई इसका रोल नहीं है, ठीक है। तो ये इतनी आपकी जो है यहाँ तक हम लोग कुछ इसके जो है स्पेशल जो है जनरा भी पढ़ लिए। उसके बाद में एक दो जनरा और पढ़ेंगे, और उसके बाद में पूरी जो है एक दो जनरा पढ़ के हम लोग कल इसको यहाँ हो सकेगा तो फिर कल इसको वाइंड अप यहाँ मतलब पूरा फिनिश कर देंगे। उसके बाद से परसों हम लोग लाइकेन पढ़ेंगे, और परसों दो लेक्चर में शायद हो जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा मतलब ये बड़े-बड़े टॉपिक हैं, तो वैसे भी आपके दो से तीन लेक्चर तो ज़रूरी हैं, तो तीन लेक्चर हो गए। और आप भी ना मतलब ज़्यादा जैसे ऐसा होता है कि आप भी ज़्यादा पढ़ते पढ़ते ना हो, वो तो उनचास या पचास मिनट का वीडियो है, तो अगर आप इसको दो बार देख लोगे तो पूरी तरीके से कंठस्थ हो जाएगा बिल्कुल, कि मतलब बिल्कुल भी आप इसको भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो ये आपका है, इतना है। कल हम लोग इसको कम, पूरा कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद में परसों लाइकेन वगैरह पढ़ के फिर हम लोग आगे देखते हैं अ, क्या मतलब कौन सा टॉपिक आगे पढ़ना है, ठीक है। तो फिर आज का हम लोग यहीं पे लेक्चर एंड करते हैं, उसके बाद में कल हम लोग आगे से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो फिर फ्रेंड्स वही जो आप लोग सब लोग अगर लाइक जो अच्छा लगा हो ये लेक्चर आज का, तो फिर इसको आप लोग लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पे नए हो तो फिर सब्सक्राइब कर लीजिए और एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिए, ठीक है। Okay friends, thank you.